बच्चा पार्टी, आज हम Magnetic field निकालेंगे सेंटर के ऊपर किसी भी सर्कुलर कॉइल के अंदर जिसमें करंट फ्लो कर रहा है। यहाँ पे ये हमने एक सर्कुलर कॉइल ली है, ठीक है, ओ इसका सेंटर है, रेडियस इसकी आर है, I current इसमें फ्लो कर रहा है और आई सरफेस से बाहर निकल रहा है। अब यहाँ पे हमने एक पॉइंट लिया है जिसकी लेंथ क्या है, डी एल, और ये प्लेन के ऊपर एंगल बना रही है 90 डिग्री का। इसका मतलब ये इस पे क्या है, परपेंडिकुलर फॉर्म के अंदर है। अब इसकी कंसीडरेशन किस तरीके से लिखेंगे, देखो ये इसकी कंसीडरेशन के अंदर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हमने डी एल स्मॉल लूप लिया है, यहाँ पे भी ऐसे ही डी एल होगा, ये भी डी एल होगा। ये बहुत सारे स्मॉल एलिमेंट करंट एलिमेंट से मिलके बना हुआ है। नेक्स्ट हम अप्लाई करेंगे यहाँ biot savart law. Biot savart law हमने प्रीवियस टॉपिक के अंदर किया था, इसका फॉर्मूला यूज़ करना है डायरेक्ट। यहाँ पे फॉर्मूला होता है mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square. ये फॉर्मूला हम इसके लिए यूज़ करते हैं। अब देखो डी एल और आर के बीच में जो एंगल है वो क्या है, 90। तो यहाँ पे थीटा की वैल्यू जो है वो हम क्या यूज़ करेंगे, 90। और साइन 90 जो है वो किसके इक्वल होता है, 1 के इक्वल। इस फॉर्मूले के अंदर हमें रख देना है। जब साइन 90 रखेंगे तो ये टर्म 1 बन जाएगी। तो यहाँ हमारे पास आ जाएगा D B equals to mu naught upon four pi I D L upon R square. ये फार्मूला फॉर्म हो जाएगा। Magnetic field हमें कि कहाँ निकालनी है, सेंटर पॉइंट पे, और ये किस पॉइंट के लिए है, इस पॉइंट के लिए। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा, तब हमें क्या मिलेगी, टोटल Magnetic field मिल जाएगी एट ओ पॉइंट। तो देखो इसको इस तरीके से लिखेंगे हम, D B equals to mu naught four pi I upon R square. D L का इंटीग्रेशन होगा, जब डी एल का इंटीग्रेशन करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा, एल। तो इस टर्म को आगे हम नेक्स्ट स्टेप में इस तरीके से लिखेंगे, D B equals to mu naught upon four pi I upon R square L. L किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, लेंथ ऑफ the circle, और सर्कल की लेंथ जो है वो किसके इक्वल होगी, circumference of the circle, that is two pi R. तो ये वाली वैल्यू हम यहाँ पुट करेंगे और हमारे पास यहाँ क्या आ जाएगी, Magnetic field आ जाएगी एट the centre point. ये हमारे पास Magnetic field का फॉर्मूला बन गया है। यहाँ पे आर से आर को कैंसिल कर देंगे तो डी बी इक्वल्स टू क्या हो गया, mu naught upon four pi I R square two pi R. Two pi से फोर पाई को हम कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद अगर यहाँ पे सर्कुलर लूप के अंदर एन नंबर ऑफ टर्न्स हैं तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसको एन से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो एन नंबर ऑफ लूप्स के लिए Magnetic field निकल आएगा। Magnetic field की डायरेक्शन निकालनी है तो उसके लिए हम यहाँ पे राइट हैंड रूल का यूज़ कर लेंगे। राइट हैंड रूल के अंदर हम इस तरीके से कुछ करते हैं, थंब जो है वो किसको रिप्रेजेंट करेगा, डायरेक्शन ऑफ Magnetic field, और फिंगर्स जो है वो किसको रिप्रेजेंट करेंगे, डायरेक्शन ऑफ करंट को, और इस तरीके से हम निकालेंगे। Thank you for watching my video. Like, subscribe, share.